नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। लद्दाख में चीन की चालबाजी से अचानक स्थिति फिर से गंभीर होने लगी है और भारत ने अपना भीष्म उतार दिया है। आखिरकार भारत को क्यों टी टी 90 टैंक उतारना पड़ा, क्या है इसके पीछे का राज, इसी को समझने की कोशिश करते हैं। दरअसल सैन्य स्तर की और ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल की जो वार्ता चल रही है, एक तरफ चीन वार्ता के टेबल पे है और दूसरी तरफ लद्दाख से लेकर के और अरुणाचल तक जंग की तैयारी में है। नए नए पॉइंट पे वो परेशानियां खड़ा करने की कोशिश कर रहा है। तो जो लद्दाख से खबर आ रही है उसके मुताबिक उसने अपने सैनिक बढ़ा दिए हैं, इस टेन टेन थाउजेंड तक पहुंचा दिया है। लिहाजा भारत को भी जवाबी कार्रवाई में ऐसा करना पड़ रहा है और उसने अपना टी 90 टैंक उतार दिया है। टी सेवेंटी टू टैंकों का एक बेड़ा पहले से ही लद्दाख में है। हवा से हवा में दुश्मन के जहाज़ों को मार गिराने में समर्थ अत्याधुनिक एंटी एयरक्राफ्ट गन और सैनिकों का विशेष दस्ता भी वहां पे है। चंडीगढ़, श्रीनगर समेत देश के विभिन्न हिस्सों से वायुसेना सी सेवेंटीन ग्लोब मास्टर और रूस निर्मित I L seventy six जहाज़ों के जरिए टैंक, एंटी एयरक्राफ्ट गन समेत कई भारी हथियारों के अलावा सैनिकों के विशेष दस्ते को लेह पहुंचा रही है। लद्दाख में बीते एक सप्ताह के दौरान टी 90 टैंक भी पहुंचाए गए हैं। इन्हें चुशूल और गलवान सेक्टर में तैनात किया गया है। में सेना के तीन आर्म रेजिमेंट लद्दाख में है। एक आर्म रेजिमेंट का दस्ता पहले से मौजूद था। तीन आर्म रेजिमेंट की तैनाती से हालात का अनुमान आसानी से लगाया जा सकता है। दरअसल लद्दाख का अधिकांश इलाका पहाड़ी और दुर्गम है। चुशूल और दमचोक जैसे कुछ समतल इलाके भी हैं जिनमें टैंक बहुत कारगर होंगे। भीष्म दुनिया के अचूक टैंक में से एक माना जाता है। चीन ने एलएसी के पार अपने मुख्य बेस पर बख्तरबंद गाड़ियों के साथ टी-95 टैंक तैनात किया। उसी के जवाब में इसको उतारा गया है। ये किसी भी तरीके से उससे बेहतर है। टी 90 टैंक शुरू से शुरू में रूस से ही बनकर आए थे, बाद में इनका उन्नत रूप तैयार किया गया। एक मिनट में आठ गोले दागने में ये समर्थ है। ये टैंक जैविक व रासायनिक हथियारों से निपट सकता है। इसका आर्म प्रोटेक्शन दुनिया में बेहतरीन माना जाता है, जो मिसाइल हमला रोक सकता है। एक हज़ार हार्स पावर इंजन की क्षमता वाला यह टैंक दिन और रात में भी लड़ सकता है। छः किलोमीटर की दूरी तक मिसाइल भी लॉन्च कर सकता है। दुनिया के सबसे हल्के टैंकों में शुमार, वजन सिर्फ 48 टन। यह बहत्तर किलोमीटर की रफ्तार से दौड़ सकता है। दमचोक और चुशूल की रेतीली व समतल जमीन पर भी तेज दौड़ने में ये सक्षम है। इसी की वजह से इसको उतारा गया है। लद्दाख में सम, समुद्र तल से करीब 12,000 से 14,000 फीट की ऊंचाई पर ही टैंक इस्तेमाल किए जाने की संभावना है। भारतीय सेना पिछले कुछ वर्षों में युद्धाभ्यास के दौरान 18,000 फीट की ऊंचाई पर इस टैंक को सफलतापूर्वक संचालित कर चुकी है। लद्दाख में टैंक रेजिमेंट, जिसे कि आर्म रेजिमेंट भी कहते हैं, कि बढ़ती ताकत और मौजूदगी चीन के हौसले को, को परास्त करने के लिए है। उन्नीस सौ बासठ के बाद पहली बार हवाई जहाज़ से ये टैंक पहुंचाया गया है। कहा यह जाता है कि उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के दौरान थर्टी लांसर के छः ए एम एक्स हल्के टैंक पहुंचाए थे, उन्हीं में चुशूल में ही तैनात किया गया था। इसके बाद उन्नीस सौ नब्बे के दशक में I L seventy six विमान के जरिए टी सेवेंटी टू टैंक और B M P mechanised infantry combat vehicle पहुंचाए गए थे। इस तरीके से इसके जिस तरीके से आनन फानन में इसकी तैनाती की गई है, उससे स्थिति की गंभीरता का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। एक बात और बता दें कि टैंक के मामले में भारत चाइना से मजबूत है और कुछ चीज़ें भारत के पास ऐसी है जिनका तोड़ चाइना के पास नहीं है, लेकिन चाइना के चाइना जो है बहुत ज़्यादा आक्रामक हो रहा है। एक तरफ वार्ता और दूसरी तरफ धोखेबाजी उसकी नीति और नीयत रही है और भारत को अब इसे समझना होगा और उसी को समझ करके अभी जो थल सेनाध्यक्ष एम एम नरवणे वहाँ गए थे, उन्होंने स्थिति की समीक्षा की, दिल्ली आकर के रिपोर्ट दी है और उसके बाद तैयारियाँ तेज हो गई है। इससे लग रहा है कि शायद चीन ऐसे नहीं मानेगा और दोनों देश युद्ध की तरफ बढ़ रहे हैं। देखते हैं क्या होता है, जो भी डेवलपमेंट होगा हम आपको बताएंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।